नमस्ते, मैं indu ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा खास उपाय बताने वाली हूँ, एक बहुत ही ज़्यादा खास दिन के बारे में जो कि साल में केवल एक ही बार आता है, वो है बैकुंठ चतुर्दशी। हाँ जी, ये बहुत ही बड़ा दिन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन है और ऐसे दिन पे आप क्या उपाय कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ही इजी remedy है जिसको आप आसानी से अपने घर पे ही कर पाएंगे। तो आपको बताने से पहले मैं आपको इसका टाइम पीरियड भी बता देती हूँ कि देखिए, वैकुंठ चतुर्दशी का जो टाइम शुरू हो रहा है वो हो रहा है 25 नवंबर 2023 यानी कि शनिवार को शाम के पाँच बज के बाईस मिनट से ये शुरू होगा, ठीक है। और 26 नवंबर 2023 यानी कि रविवार को ये अप्रॉक्स आप बोल सकते हैं कि 4 बजे के आसपास शाम के ये खत्म हो जाएगा। तो इस बीच में आपको ये उपाय करना है, लेकिन जो मेन उपाय करना है वो आपको 25 तारीख की रात को 12 बजे करना है, या 12 बजे के आसपास अगर कर पाए तो ठीक है, नहीं कर पाए तो एटलीस्ट अर्ली मॉर्निंग आप इसको ज़रूर से कर लीजिएगा। लेकिन कोशिश करें कि 25 तारीख की रात के 12 बजे अगर आप करते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपको उपाय के तौर पे क्या करना है, ये जो उपाय है ना थोड़ा आपको विपरीत तौर पे करना है। कैसे करना है देखिए, नॉर्मली हम क्या करते हैं, शिवलिंग पे हम बेलपत्र चढ़ाते हैं और जो तुलसी का पत्ता होता है वो हम चढ़ाते हैं नारायण भगवान को। लेकिन इसी एक दिन पे आप दोनों देवताओं की एक साथ पूजा करेंगे और विपरीत तरीके से। कैसे, जो तुलसी का पत्ता होगा ना वो आप चढ़ाएंगे शिवलिंग पे। हाँ जी, वो आप चढ़ाएंगे शिवलिंग पे या शिव भगवान की फोटो के आगे आप चढ़ाएंगे, और जो बेलपत्र है वो आप चढ़ाएंगे नारायण भगवान को, ठीक है। अगर इनकेस आपके पास फोटो नहीं है तो आप उनका नाम लेके दोनों का वहां पे पूजा स्थान पे रात भर रहने दीजिएगा। उसी वक्त आप वहां पे घी का दिया भी जरूर से जला दें। अगर आपके पास केसर है तो बहुत अच्छा, थोड़ा सा केसर का एक धागा उसके अंदर घी के दीपक में जरूर से आप डाल दीजिएगा। ओके, तुलसी का पत्ता और बेलपत्र आप पहले से ही लाके घर में रख सकते हैं। नेक्स्ट दिन 26 तारीख को देव दीपावली है, तो आज के दिन आपको दीपक अपने पूरे घर में जरूर से जलाने चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपको मंत्र जाप करना है और मंत्र जाप आपको कौन सा करना है, सबसे पहले ओम नमः शिवाय, दूसरा ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, और तीसरा मंत्र जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये तीनों मंत्र आपको करने हैं। आप चाहें तो एक एक माला कर सकते हैं, आप चाहें तो एक मिनट या दो मिनट विदाउट माला भी कर सकते हैं। ये आप रात को तो करेंगे ही करेंगे, आप दूसरे दिन मॉर्निंग में भी ये मंत्र को रिपीट कीजिएगा और दूसरे दिन सुबह आप सूर्य के दर्शन जरूर से कीजिएगा, राइजिंग सन के, और सूर्य को जल जरूर से चढ़ाइएगा। रविवार वाला दिन आ रहा है, बहुत ही अच्छा है। तो जब आप जल चढ़ाएंगे, प्लेन जल ही चढ़ाइएगा, जरूरी नहीं कि आपको कुछ उसमें डालना है, लेकिन जब आप जल चढ़ाएंगे तो वो जल की धार में से आप सूर्य के दर्शन जरूर से कीजिएगा।
और उसके बाद दोबारा से आप इन मंत्रों को रिपीट करें। घी का दीपक भी आप जलाएं भगवान के आगे। तुलसी का पत्ता, बेल पत्ता रिपीट करने की जरूरत नहीं है, केवल मंत्र आपको रिपीट करना है और दिया वापस से जलाना है। केसर अगर आपके पास है तो वापस से दोबारा उसके अंदर केसर आप जरूर से डाल दीजिएगा। और आज के दिन आप चाहें तो दोबारा से खीर भी बना सकते हैं, बहुत ही शुभ दिन है। आज के दिन आप घर में शाम के वक्त जितना हो सके दिए भी जलाइएगा, क्योंकि आज है देव दिवाली, बहुत ही बड़ा दिन है, बहुत ही शुभ दिन है। जो लोग अभी भी ये लास्ट मौका है कि दिवाली वाले दिन कोई उपाय नहीं कर पाए, खास तौर पे पोटली का उपाय, तो आप आज के दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो जो मिलेगा वो होगा कार्तिक पूर्णिमा से रिलेटेड, जो कि वो भी बहुत ही बड़ा दिन है, क्योंकि इसके बाद कार्तिक पूर्णिमा की शुरुआत होगी। तो उस पर भी क्या आपको रिचुअल्स करने चाहिए, क्या उपाय करने चाहिए, उससे रिलेटेड भी आपको वीडियो ज़रूर से मिल जाएगा। लेकिन अभी जो बताया ये आप ज़रूर से कीजिएगा। एंड शुक्रिया, थैंक यू सो मच. जो आंवला से रिलेटेड मैंने आपको उपाय बताया था, आप सभी ने मेरे साथ शेयर किया और उसको मैंने व्हाट्सएप के स्टेटस पे भी टीम को कहा था, तो उन्होंने जितने भी फोटोग्राफ्स हमें मिले उसको स्टेटस पे डाल दिया गया, तो वहाँ पे आप जाके सब देख सकते हैं जिन्होंने भी पोस्ट किया था। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इसकी जानकारी मिल पाए। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा, मस्त रहें, खुश रहें। ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।